Hello everyone, welcome to our YouTube channel NIOS practice question series में आज हम करने वाले हैं एट्थ क्लास। इससे पहले कि अगर आपने क्लासेस नहीं देखी हैं तो प्लेलिस्ट बनी हुई है NIOS based practice question के नाम से, वहाँ से जाके आप सारी वीडियोस देख सकते हैं। साथ ही NIOS की समरी भी हम लोगों ने कर रखी है, उसकी भी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसे भी आप देख सकते हैं। टेलीग्राम पर पीडीएफ ये जो NIOS practice question है इनका मिलेगा। NIOS Summary का प्रैक्टिस उसके पीडीएफ के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाया करेगा, वहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं हमारी आज की क्लास क्वेश्चन नंबर 61। इस सीरीज के इस टॉपिक के हम 60 क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस क्लासेस प्रीवियस वीडियोस में। एक मिनट, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 61। 61 है, यशपाल समिति ने आनंदपूर्ण विद्यार्थी अधिगम संबंधी अवधारणा विकसित करने हेतु निम्नलिखित में से किस उपाय पर सर्वाधिक जोर दिया था? Which one of the following measures was given maximum emphasis by Yashpal committee to develop the concept of joyful student learning? बच्चे की जो लर्निंग है वह होना चाहिए जॉयफुल, यानी कि बच्चे को आना चाहिए उसमें मज़ा। इसके लिए उन्होंने किस पर जोर दिया? सहयोगी सहभागी क्रियाओं पर, एसोसिएटिव पार्टिसिपेटरी वर्ब्स या फिर एक्टिविटीज़ कह सकते हैं, एक्टिविटीज़ आएगा इसका वर्ब्स की जगह एक्टिविटीज़। तो जब भाई एसोसिएटिव पार्टिसिपेटरी एक्टिविटीज़ होंगी, मतलब सब बच्चे एक साथ बैठकर खेल रहे होंगे, कुछ एक्टिविटीज़ कर रहे होंगे, तो ऑब्वियस है कि जॉयफुल स्टूडेंट लर्निंग तो होगी ही, तो ये तो हमारा रहेगा। फिर है व्यक्तिगत उपलब्धि, पर्सनल अचीवमेंट। देखिए पर्सनल अचीवमेंट से जो व्यक्ति अचीव करता है उसे तो खुशी होती है, लेकिन उसके पीछे जितने भी होते हैं उनको खुशी नहीं मिलती। तो आनंदपूर्ण विद्यार्थी अधिगम के लिए पर्सनल अचीवमेंट इतना बेटर नहीं रहेगा। सामूहिक सामुदायिक क्रियाएं, ये बिल्कुल सही है। Collective communication, collective community actions, जब लोग साथ में एक्टिविटीज़ कर रहे हैं तो वहाँ पर तो आनंद आने वाला है, तो उपरोक्त सभी तो फिर होगा ही नहीं। तो राइट आंसर में इसका ए एंड सी आएगा। ए एंड सी है हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड में। सो करेक्ट आंसर रहेगा option number second, A and C. Move करेंगे क्वेश्चन नंबर 62 की तरफ। 62 है, यशपाल समिति ने बच्चों के लिए परिवेशगत वातावरण के अवलोकन पर्यवेक्षण अपनाने पर जोर किस कार्य के विकल्प के तौर पर दिया था? Yashpal committee emphasize on adopting observation supervision of the ambient environment for children as an alternative of which work. देखिए यशपाल कमेटी ने एक बात की थी लर्निंग विदाउट बर्डन वाली, ठीक है। अब इसमें उन्होंने बोला कि एक चीज को हटाया जाए और उसकी जगह पे परिवेशगत वातावरण का अवलोकन किया जाए या उसके अवलोकन पर या उसके ऑब्जर्वेशन पर जोर दिया जाए। किस चीज को हटाकर एनवायरनमेंट से बच्चों को जोड़ा जाए? तो उन्होंने बोला था कि जो गृह कार्य होता है, यानी कि जो होमवर्क होता है इसे छोड़ो, इसकी जगह हमारा फोकस होना चाहिए कि बच्चा अपने पर्यावरण से ही सीख ले, अपने पर्यावरण के साथ पर्यावरण को ऑब्जर्व करके ही उसका होमवर्क हो जाए। जरूरी नहीं है कि बच्चा पेन कॉपी चलाए, कुछ आप उसे होमवर्क दो, बच्चा बैठ के दो घंटे लिखे उसे तभी होमवर्क हो। होमवर्क का मतलब यह है कि बच्चा घर पे जाके कुछ भी सीख ले, हो सकता है वो अपने परिवेश को ऑब्जर्व करके ही सीख ले। तो इसकी बात की थी यशपाल कमेटी ने, ठीक। यहाँ पर घरेलू कार्य आएगा नहीं, शिक्षक कार्य आएगा नहीं और क्रीड़ा कार्य यहाँ पर आएगा नहीं। तो right answer option number A रहेगा। तो यहाँ पर कह सकते हैं कि गृह कार्य के अल्टरनेटिव में उन्होंने इसकी बात की गई की थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 63, यशपाल समिति ने भाषा संबंधी पाठ्य पुस्तकों के निर्माण में प्राथमिक शिक्षा संबंधी किस विशेषता पर बल दिया है? Which feature of primary education has been emphasized by Yashpal committee in the preparation of language text text books? स्थानीय कहानियां, स्थानीय मुहावरे, बाल मन अनुभूतियां या फिर उपरोक्त सभी। देखिए अगर हम पाठ्य पुस्तक निर्माण की बात करें और उस वो भी प्राइमरी लेवल पर, अगर वहाँ पर आप स्थानीय कहानियाँ रखोगे यानी लोकल स्टोरीज, बच्चों को ऐसे लगे कि ये सारी कहानियाँ तो मेरे आसपास के एनवायरनमेंट की हैं, स्थानीय मुहावरे, बाकी जो लोकेलिटी है वहाँ पर किस तरह की ईडियम्स चलती हैं अगर आप उन्हें इन्वॉल्व करते हो, बालमन अनुभूतियाँ, चाइल्ड्स फीलिंग्स यानी कि जो स्टोरीज हैं या फिर जो भी हम साहित्य रख रहे हैं वे बच्चों से जुड़ा हुआ उन्हीं की कहानियाँ हों, तो ये तीनों पर ही, इन तीनों से ही पाठ्य पुस्तकें रोचक हो जाएंगी, बच्चों को पढ़ने में इंटरेस्ट आएगा। तो option number D right answer रहेगा, ऑल ऑफ द एबव यानी उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 64, विज्ञान एवं सामाजिक विज्ञान के अध्ययन के संबंध में यशपाल समिति के विचार के संबंध में कौन सा तथ्य सत्य है? Which fact is true regarding the view of Yashpal Committee regarding the study of science and social science? विज्ञान में तथ्य याद करने की क्षमता, ability to remember fact in science, जीवन स्थितियों के विश्लेषण क्षमता, ability to analyse life situations, विकास की समस्या एवं प्राथमिकता प्राथमिकता का क्षमता आकलन, ability to assess the problem and priority of the development, या विज्ञान में प्रयोग क्षमता, एक्सपेरिमेंटल एबिलिटी इन साइंस। देखिए यहाँ पर बात चल रही है कि विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के अध्ययन के संबंध में। देखिए इस विज्ञान और सामाजिक विज्ञान के अध्ययन के संबंध में विज्ञान में तथ्य याद करने की क्षमता, तथ्य याद करने से तो कुछ ज़्यादा इफेक्ट पड़ता नहीं है, इसको तो हम नकारेंगे। ये तो एक, एक तरह से यही हो गया जग एंड मग वाली बात हो गई। एक जग है जिसमें टीचर है जिसके पास बहुत सारे फैक्ट जिसे पता है, और एक मग है जो कि बच्चा है, टीचर अपने फैक्ट्स इसको दे देगा, अपनी इन्फॉर्मेशन इसे दे देगा। तो इसकी बात तो इन्होंने करी नहीं। जीवन स्थितियों के विश्लेषण की बात इन्होंने बिल्कुल करी है। अपनी लाइफ की सिचुएशंस को ये एनालाइज कर सकें तो बी तो सही रहेगा ही। विकास की समस्या एवं प्राथमिकता का आकलन बिल्कुल ठीक है। आ, क्या प्रॉब्लम्स हैं और डेवलपमेंट की क्या प्रायोरिटीज होना चाहिए उनको असेस कर सकें, और प्रयोग करना तो उसमें रहेगा ही, बिना प्रयोग के तो साइंस चल ही नहीं सकती। तो B C and D right answer रहेगा, बी सी एंड डी है ऑप्शन नंबर थर्ड में, तो करेक्ट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर थर्ड।
मूव करेंगे क्वेश्चन नंबर 65 की तरफ। प्राथमिक शिक्षा से संबंध गुणवत्ता मानकों के संबंध में यशपाल समिति का निम्नलिखित में से कौन सा विचार सत्य है? Which one of the following views of Yashpal committee regarding quality standards related to primary education is true? Primary education में हमें क्वालिटी स्टैंडर्ड बढ़ाना है, ठीक है, गुणवत्ता मानक बढ़ाना है। इसके लिए यशपाल समिति ने कौन से विचार दिए? ग्रेडिंग में प्राप्त श्रेणियां, श्रेणी बिल्कुल ठीक है। उन्होंने बात करा कि जो नंबर्स है, नंबर्स की जगह ग्रेड से लेकर आओ। सुविधा में प्रतिशतता, परसेंटेज एंड फैसिलिटीज, अच्छी फैसिलिटीज मिल सके। अंकों के आधार पर वर्गीकरण, नंबर्स के बेसिस पर आप बच्चों को क्लासीफाई या किसी भी तरह का उन पर लेवल नहीं कर सकते। उपस्थिति की प्रतिशतता, यार जो अटेंडेंस है वह कितने परसेंट जा रही है, तो इन तीनों पर ही बात करना है हमें, ठीक है। बच्चों के जो ग्रेड हैं, एक तो उनके ग्रेड अच्छे हों, सुविधाएं हंड्रेड परसेंट उन्हें मिले, और उनकी जो अटेंडेंस है वह भी हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट नहीं तो एटलीस्ट सेवेंटी फाइव परसेंट या इससे ज़्यादा तो होनी ही चाहिए। तो ए बी एंड डी इसका राइट आंसर रहेगा। ए बी एंड डी है ऑप्शन नंबर सेकंड में, तो right answer is option number second. Next है क्वेश्चन नंबर 66, शिक्षा में गुणवत्ता मानकों के आधार व मापदंडों के संदर्भ में यशपाल समिति ने किसे प्राथमिकता दिया था? What was the priority given by Yashpal Committee with respect to the basic and norms of quality standards in education? अध्यापकों का ज्ञान एवं अनुभव शैली, बिल्कुल इसके बारे में बात की गई है। Knowledge and experience style of teachers. बच्चों की क्रिया एवं सहभागिता, इन मानदंडों के बारे में बात करी गई है। चिल्ड्रंस एक्टिविटीज एंड पार्टिसिपेशन, शारीरिक एवं पर्यावरण की शिक्षा, फिजिकल एंड एनवायरमेंटल एजुकेशन, इसके बारे में बात की गई है। परीक्षा उपलब्धि, एग्जाम अचीवमेंट, एग्जाम अचीवमेंट के बारे में बात की गई है। एग्जाम अचीवमेंट का मतलब यहाँ पर यह नहीं है कि सिर्फ हम एग्जाम की बात कर रहे हैं या एग्जाम पर ही फोकस कर रहे हैं। एग्जाम अचीवमेंट का मतलब यहाँ पर है कि जो परीक्षा है उसमें बच्चे कितनी अच्छा परफॉर्म कर पा रहे हैं। तो राइट आंसर फिर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, all of the above, option number four इसका राइट आंसर रहेगा। आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 67, अध्यापक शिक्षा के संदर्भ में यशपाल समिति ने निम्नलिखित में से कौन सी सिफारिशें की थी? Which of the following recommendations were made by Yashpal committee in the context of teacher education? Teacher education के संदर्भ में यशपाल समिति ने पहले तो बोला स्नातक डिग्री के बाद एक वर्षीय प्रशिक्षण, one year training after graduation. अगर किसी से किसी ने ग्रेजुएशन कर लिया है तो एक साल का उसे ट्रेनिंग दिया जाए, जैसे कि आजकल बीएड होता है जो कि दो साल का है, उस टाइम पर एक साल की बात की गई थी। सीनियर सेकेंडरी के बाद तीन वर्षीय प्रशिक्षण, three years training after senior secondary, twelfth के बाद उसे तीन साल की ट्रेनिंग दी जाए। स्व अधिगम एवं चिंतन पर जोर, emphasize on self learning and independent thinking, इस पर ही बात की गई। भाई टीचर एक ऐसा हो जो सेल्फ लर्निंग पर फोकस करे या उसको बढ़ाए और उसकी उसका चिंतन मुक्त हो, किसी के दबाव में आकर वह ना सोचे। जैसे कि जो वहाँ का हो सकता है समाज की कुछ परंपराएं चल रही हो या कोई एक कम्युनिटी हो, उसके प्रेशर में आकर डिसीजन ना लें। Right answer option number D रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 68 है, भारत में पाठ्यक्रम पुनर्रचना का प्रथम व्यापक प्रयास निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? The first comprehensive attempt at curriculum reconstructing in India is related to which of the following? बुनियादी शिक्षा यानी कि बेसिक एजुकेशन, माध्यमिक शिक्षा सेकेंडरी एजुकेशन, उच्च माध्यमिक शिक्षा हायर सेकेंडरी एजुकेशन या सीनियर सेकेंडरी एजुकेशन या फिर विश्वविद्यालयी शिक्षा जिसे हम बोलेंगे यूनिवर्सिटी एजुकेशन। क्या होगा इसका राइट आंसर? देखिए, पाठ्यक्रम पुनर्संरचना यानी कि करिकुलम रिकंस्ट्रक्टिंग की बात सबसे पहले की गई थी, प्रथम व्यापक प्रयास की बात कर रहे हैं तो सबसे पहले बात की गई थी इसकी बेसिक एजुकेशन में, बुनियादी शिक्षा में, तो ये बेसिक एजुकेशन से आपका जुड़ा हुआ है। Option number A right answer रहेगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 69, प्राथमिक शिक्षा से विश्वविद्यालय शिक्षा तक के पाठ्यक्रमों के निर्माण का महत्वाकांक्षी कार्यभार निम्नलिखित में से किस आयोग को दिया गया था? Which of the following commission was given the ambitious task of preparing course from primary education to university education? Mudaliar आयोग, मुदालियर कमीशन, कोठारी कमीशन, राधाकृष्णन आयोग या फिर वर्धा समिति। देखिए, जब हमारा 1948 में राधाकृष्णन आयोग आया, उसके बाद आ गया था विश्वविद्यालय आयोग, लेकिन उस टाइम पर किस चीज़ को छोड़ दिया गया था? उस टाइम पर माध्यमिक शिक्षा को छोड़ दिया गया था, उसके लिए आया था कोठारी कमीशन। तो कोठारी कमीशन को ये कार्यभार सौंपा गया कि आप प्राइमरी से लेकर विश्वविद्यालय की शिक्षा तक का जो करिकुलम है उसको डिजाइन करो कि किस तरह का करिकुलम रखना चाहिए हमें। इसके लिए आप कमेटी बनाओ, लोगों को इसमें ऐड करो और इसका हमें बताओ। तो right answer option number B रहेगा, कोठारी कमीशन। क्वेश्चन नंबर 70, अखिल भारतीय स्तर पर त्रिस्तरीय डिग्री कोर्स का ten plus two plus three वाले प्रारूप की सिफारिश निम्नलिखित में से किस आयोग की देन है? The recommendation of ten plus two plus three format of tier three tier degree course at all India level is the contribution of which of the following commissions? Radhakrishnan आयोग, मुदालियर आयोग, कोठारी आयोग या फिर उपरोक्त सभी। Ten plus two plus three वाला जो प्रारूप है यह दिया था कोठारी आयोग ने। तो right answer option number C रहेगा, क्योंकि ये उस टाइम से शुरू हो गया था, फिर बाद में इसमें कुछ परिवर्तन, सिलेबस में परिवर्तन, वो फिर चीज़ें बाद में हुई, सब्जेक्ट्स का डिस्ट्रीब्यूशन, लैंग्वेज को ऐड करना हटाना, वो फिर बाद में आई। 71 है, विद्यालयों में 10 वर्षीय पाठ्यक्रम कक्षा 1 से 10 तक को सामान्य रूप में लागू करने की अनुशंसा निम्नलिखित में से किस आयोग ने की थी? Which one of the following commission recommended the implementation of 10 years curriculum classes first to 10 in school in a normal way, यानी सामान्य रूप से जनरल रूप चले जो सभी के लिए एक जैसा हो। ठीक है, आप इंडिया में कहीं भी रहते हो लेकिन 1 से 10 तक जो पाठ्यक्रम है वह सभी के लिए ठीक समान रहेगा। तो इसके लिए सिफारिश किसने की थी? इसके लिए सिफारिश भी किसने की थी? कोठारी आयोग ने की थी। तो ये कुछ फैक्ट्स हैं जो आपको याद रखना है इन कमीशंस को लेकर।
आगे बढ़ेंगे 72 की तरफ। निम्न प्राथमिक स्तर पर कोठारी आयोग ने किस विषय के अध्ययन पर विशेष बल दिया था? The study of which subject was given special emphasis by the Kothari Commission at the lower primary level. देखिए लोअर प्राइमरी लेवल पर कोठारी कमीशन ने बोला पहले तो आप बच्चे की मातृभाषा पर ध्यान दो, उसके बाद आप उसकी भाषा अध्ययन को और अच्छा बनाओ और साथ के साथ उसको गणित का भी मिनिमम नॉलेज होना चाहिए। मिनिमम नॉलेज मतलब कि जोड़ घटाना गुणा भाग, ये गणित की बेसिक चीज़ें, ये तो उसे आने चाहिए। तो उन्होंने लैंग्वेज स्टडीज़, मैथमेटिकल स्टडीज़ और मदर टंग, इन तीनों के बारे में ही बात की थी। तो right answer option number D हो जाएगा, उपरोक्त सभी यानी कि ऑल ऑफ द एबव। आगे बढ़ेंगे 73 की तरफ। कोठारी कमीशन ने निम्नलिखित में से किस कक्षा समूह में शारीरिक शिक्षा पढ़ाने की सिफारिश की है? In which of the following class group the Kothari Commission has recommended teaching physical education? Class 1 to 4, 5 to 7, 8 to 10 या फिर 10 टू 11। हमें इसका answer according to Kothari commission करना है। अकॉर्डिंग टू कोठारी कमीशन ये बात की गई थी कक्षा 5 से 7 तक, क्लास 5 टू 7 में बच्चों को फिजिकल एजुकेशन दी जाए। तो ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 74 है, अहिंदी भाषाई क्षेत्रों के लिए माध्यमिक स्तर पर कक्षा 8 से 10 तक त्रिभाषा के अंतर्गत निम्नलिखित में से किसे शामिल करने की सिफारिश कोठारी कमीशन ने किया था? Which of the following was recommended by Kothari Commission for non Hindi speaking areas to be included under 3 languages at the secondary level class 8 to 10। अगर हम सेकेंडरी लेवल पर 3 लैंग्वेजेस की बात करें तो सबसे पहले तो बात होती है वहाँ की जो रीजनल लैंग्वेज है उसके बारे में, फिर हम बात करते हैं सेकेंड लैंग्वेज के तौर पर हिंदी के बारे में और थर्ड लैंग्वेज के तौर पर इंग्लिश लैंग्वेज के बारे में। ये कहा गया था कोठारी कमीशन ने। अब ये मत बोलना आपकी अभी तो कुछ और चल रहा है, तो अभी कुछ और ही चल रहा होगा ना। ये जो रीजनल लैंग्वेज ठीक है, हिंदी इंग्लिश को ऊपर नीचे कर देते हैं, जैसे अदर स्टेट की हम बात करें, साउथ इंडियन की बात करें तो जैसे वहाँ पर अगर हम कर्नाटक की बात करें तो फर्स्ट लैंग्वेज फिर उनकी कन्नड़ रहेगी, फिर सेकंड लैंग्वेज उनकी इंग्लिश रहेगी, फिर थर्ड पर वो हिंदी को रखते हैं। तो अब बात, अब चीज़ें बदल गई हैं, लेकिन कोठारी कमीशन के टाइम की हम बात कर रहे हैं तो वहाँ पर कुछ इस तरह का सिस्टम लैंग्वेज को लेकर दिया गया था। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, ये फर्स्ट लैंग्वेज, ये सेकंड लैंग्वेज और ये थर्ड लैंग्वेज। क्वेश्चन नंबर 75, भारत में तकनीकी शिक्षा संबंधी पाठ्यक्रम निर्माण का पहला प्रयास निम्नलिखित में से किस आयोग द्वारा किया गया था? तकनीकी शिक्षा संबंधी पाठ्यक्रम निर्माण, which one of the following commission made the first attempt to create a curriculum related to technical education in India? अब टेक्निकल एजुकेशन से रिलेटेड करिकुलम बनाने की बात किसने की थी?
राधाकृष्णन आयोग, मुदालियर आयोग, कोठारी आयोग या फिर यशपाल आयोग या यशपाल समिति। तो राइट आंसर रहेगा इसका ऑप्शन नंबर बी, जो मुदालियर आयोग आया था उसने बात की थी इसके बारे में कि टेक्निकल एजुकेशन के बारे में सबसे पहले इन्होंने ही बात करी, तो right answer option number B रहेगा। क्वेश्चन नंबर 76 है, माध्यमिक शिक्षा आयोग के अनुसार मिडिल स्कूल पाठ्यक्रम के संबंध में निम्नलिखित में से किस विशेष विषय को प्राथमिकता दिया था? According to Secondary Education Commission, which of the following subjects was given priority with respect to the middle school curriculum? भाषाओं का अध्ययन, सामाजिक अध्ययन, सामान्य विज्ञान, उपरोक्त सभी, study of language, social studies, general science या फिर ऑल ऑफ द एबव। अगर हम यहाँ पर मिडिल स्कूल्स की बात करें जहाँ पर हमारे सिक्स टू एट के आ जाते हैं, तो सिक्स टू एट्थ के स्कूल में लैंग्वेजेस को की बात की गई है, सोशल स्टडीज़ की बात भी की गई है एंड जनरल साइंस की बात भी की गई है, और साथ में अगर मैथ्स इसमें होता तो हम उसे भी टिक कर देते हैं। तो right answer option number D हो जाएगा, ऑल ऑफ द एबव, इन तीनों को ही प्रायोरिटी देने की बात की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 77, सन 1975 में एनसीईआरटी द्वारा निम्नलिखित में से किस कक्षा क्रम के लिए एक आदर्श पाठ्यक्रम रूपरेखा प्रस्तुत की गई थी? For which of the following class sequence model curriculum was outlined by NCERT in the year of 1975। देखिए 1975 में एनसीएफ भी आया हो आया था, आपको शायद पता हो, सबसे पहले एनसीएफ 1975 भी आया था। तो इस टाइम पर एनसीईआरटी ने यह बोल दिया था, यहाँ पर आदर्श पाठ्यक्रम की रूपरेखा मतलब यह है कि इस क्लास से इस क्लास तक का जो आपका सिलेबस रहेगा, जो करिकुलम रहेगा वो सेम रहेगा, ठीक है, सभी के लिए, हर एक स्टेट के लिए और हर एक प्रकार के स्कूल के लिए। तो ये बात जो क्लासेस थी वो क्लासेस थी वन टू टेन, वन टू टेन का जो सिलेबस रहेगा वह हर जगह के लिए बिल्कुल सेम रहेगा, जो करिकुलम है वो सेम रहेगा। तो क्लास वन टू टेन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। हालांकि कई जगह थोड़ा बहुत अब परिवर्तन हो गया है। अगर हम यूपी की बात करें तो आप एट्थ क्लास के बाद भी मैथ्स को छोड़ सकते हो, अदर सब्जेक्ट उसकी जगह ले सकते हो। तो बहुत ऐसी चीज़ें हैं, बदलती रहती हैं चीज़ें परिस्थिति के अनुसार। 78 है, उच्चतर माध्यमिक स्तर पर कक्षा ग्यारह एवं बारह के लिए कोठारी आयोग ने किस विषय समूह के अध्ययन की अनुशंसा की थी? Which subject group was recommended by the Kothari Commission for higher secondary level classes 11 to 12? 11 to 12 के लिए कोठारी कमीशन ने कौन कौन से सब्जेक्ट की बात की गई? दो भाषाएं एवं कला या विज्ञान संबंधी तीन विषय, two languages and three subjects related to art and science, एक भाषा एवं कला विज्ञान संबंधी तीन विषय, one language and three subjects related to art and science, एक या दो विषय एवं कला एवं विज्ञान के तीन विषय, वन और two subjects and three subjects of art and science, या फिर इनमें से कोई नहीं। देखिए अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ किया हो तो आपको पता होगा इलेवन ट्वेल्थ में क्या था। अगर मैं हमारा एमपी का बताऊं तो हमारा एक सब्जेक्ट तो हिंदी था, और एक था इंग्लिश, तो ये दोनों तो लैंग्वेज हो गई। फिर हम लोग मैथ्स बैकग्राउंड थे तो फिर एक हमारा था फिजिक्स, केमिस्ट्री एंड मैथ्स, ठीक है। अगर जो आर्ट्स वालों की बात करें तो दो लैंग्वेज होती है, उनके फिर तीन सब्जेक्ट्स होते हैं, वो हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी अपने हिसाब से ले सकते हैं। तो इलेवन ट्वेल्थ में जो जिसकी बात की गई थी वो बात की गई थी कि दो लैंग्वेज होना चाहिए, एनी टू लैंग्वेजेस, और तीन सब्जेक्ट्स होना चाहिए आर्ट या साइंस से रिलेटेड। अगर वो फिर वो जिस भी बैकग्राउंड का, कोई कॉमर्स बैकग्राउंड का हो सकता है, कुछ मैथ्स का हो सकता है, तो उस पर डिपेंड करता है फिर वो, ठीक है। तो दो लैंग्वेज और कला या विज्ञान संबंधित तीन विषय, तो ऑप्शन नंबर ए फिर राइट आंसर रहेगा। 79 है, पाठ्यचर्या निर्माण क्रम में सिद्धांततः कौन से विषय प्रमुखता से ध्यातव्य हैं? The course of curriculum construction which subjects are the main focus in principle? पर्यावरण संरक्षण, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन, शांति व विकास हेतु शिक्षा, education of peace and development, मूल्य आधारित शिक्षा, वेल वैल्यू बेस्ड एजुकेशन, या फिर उपरोक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द एबव। देखिए इसका right answer option number D रहेगा। इन्वायरमेंट एजुकेशन के बारे में बता देते हैं कि इन्वायरमेंट को किस तरह से हम प्रोटेक्ट करना है, किस तरह से सेव करना है। शांति और विकास की शिक्षा भी दी जाती है और मूल्य आधारित शिक्षा भी दी जाती है, तो तीनों ही सही है। Right answer option number D हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 80, पाठ्यचर्या में अध्यापन और शेष यानी पाठ्य सहगामी और एवं अतिरिक्त योग्यताओं के लिए प्राप्तांकों का अधिभार क्रमशः रखा गया है। The the surcharge of marks for teaching and remaining co-curricular and extracurricular qualifications in the curriculum has been placed respectively। उसमें ऐसा रखा गया कि जो अध्यापन क्रियाएं रहेंगी वो तो आपकी 80% रहेंगी और जो शेष क्रिया हैं वो आपकी 20% रहेंगी, जिसमें पाठ्य सहगामी एवं अतिरिक्त आ जाएंगी co curricular and extra curricular activity, जिसमें drawing, painting, dancing, annual function वगैरह, इस पर बच्चा किस तरह से परफॉर्म करता है, ये सारी चीज़ें, ठीक है। आपके गेम्स वगैरह भी इसी में आ जाते हैं। तो option number A right answer रहने वाला, 80% एंड 20%। 81 है, शिक्षा के जीवन संबंधी आयामों में निम्नलिखित में से कौन शामिल है? Which of the following are included in the life dimensions of education? सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, सोशल, इमोशनल, कल्चरल, ये तीनों डायमेंशंस बिल्कुल रहेंगे ही आपकी लाइफ डायमेंशंस एजुकेशन में। भाव, क्रिया एवं ज्ञान, ये भी रहेगा आपका। इमोशन, एक्शन एंड नॉलेज, औपचारिक एंड अनौपचारिक, ये भी रहेगा। Formal and non formal dimensions life का, और उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर फिर ऑप्शन नंबर डी ही रहने वाला है, ऑल ऑफ द एबव। ये सारे के सारे ही आपके शिक्षा के जीवन संबंधी आयामों में शामिल रहेंगे, तो डी राइट आंसर रहने वाला है।
82 है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या फ्रेमवर्क में फ्रेमवर्क या रूपरेखा का क्या अभिप्राय है? What is meant by framework and framework in national curriculum framework? संपूर्ण कार्य योजना बिल्कुल ठीक है, कंप्लीट एक्शन प्लान आपका आ जाएगा फ्रेमवर्क के अंदर, सब कुछ रहेगा। कठोर एवं अपरिवर्तनीय, इसका तो यहाँ से कुछ लेना देना ही नहीं है कि इसको हम रिजिड या नॉन चेंजेबल रखेंगे। हमें अगर हमने ये फ्रेमवर्क बनाया है ना तो उसे भी इस तरह से बनाया है कि समय के हिसाब से इसे परिवर्तित किया जा सके। नीतिगत व सैद्धांतिक रूपरेखा, ये बिल्कुल ठीक है। स्ट्रेटेजी एंड थ्योरेटिकल फ्रेमवर्क। पारंपरिक व रूढ़िवादी शिक्षा योजना, देखिए पारंपरिक नहीं रहना है हमें, ट्रेडिशन या कंजर्वेटिव नहीं रहना, हमें उसको अपडेट करते हुए मॉडर्न की तरफ जाना है। तो राइट आंसर फिर इसका रहेगा option number A and C. कहाँ है? ऑप्शन नंबर सेकंड में है, option number second correct answer रहेगा। क्वेश्चन नंबर 84, शिक्षा में अनुशासन का महत्व निम्नलिखित में से किस विषय पर अधिक ध्यान देना चाहिए? Importance of discipline in education, which of the following subject should we give more attention? अगर हम डिसिप्लिन की बात करें तो उसमें पाठ्येतर यानी जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज हैं उन पर भी हमें ध्यान देना है, पाठ्यगामी को करिकुलर एक्टिविटीज जो है उस पर भी ध्यान देना है, पाठ्य अंतर्गत यानी कि with in the curriculum, curriculum के साथ साथ क्या कौन सी एक्टिविटीज या क्या क्या चीज़ें चल सकती हैं उन पर भी हमें ध्यान देना है। तो फिर राइट आंसर इसका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द एबव, हमें इन सभी पर ही ध्यान देना है। 83 है, 84 के बाद 83, चलो आगे पीछे हो गई स्लाइड। शिक्षा में अनुशासन का महत्व निम्नलिखित में से किस विषय से संबंध है? The importance of discipline education related to which of the following subjects. एक मिनट, ये क्या था? अच्छा, ये अधिक ध्यान देने था और इसमें है किस विषय से संबंधित है, ठीक है। अधिगम यानी कि लर्निंग, लर्निंग से जुड़ा हुआ है हमारा डिसिप्लिन। विकासात्मक, हमें विकासात्मक ज्ञान पर भी ध्यान देना है। रचनात्मक क्रिएटिविटी पर भी ध्यान देना है। तो उपरोक्त सभी राइट आंसर हो जाएगा, all of the above. Next है क्वेश्चन नंबर 85, विद्यालय में कुछ बालक निर्धन है जो सर्दियों में गर्म कपड़े भी ठीक से नहीं जुटा जुटा पाते, तो आप शिक्षक होने के नाते क्या करेंगे? There are some children in the school who are not able to put on warm cloth properly in winter, so what will you do as a teacher? उनकी फीस माफ करने की संस्तुति करेंगे, रिकमेंड रिकमेंड देयर फी वीवर, कि आप बोलेंगे यार उनकी फीस कम कर दें, इसकी संस्तुति करेंगे। हाँ, हम कर सकते हैं कि उनकी फीस थोड़ी कम कर दी जाए। उन्हें अलग बैठा देंगे, अलग बैठाने से तो काम चलेगा नहीं, सेपरेट बैठा दोगे तो। उन्हें पढ़ाकर व परिश्रम करवाकर छात्रवृत्ति पाने के लिए प्रोत्साहित करेंगे, बिल्कुल ठीक है, हम उन्हें इनकरेज कर सकते हैं कि यार अगर तुम्हारे इतने परसेंट मार्क्स आते हैं तुम्हें इस तरह, इस तरह की स्कॉलरशिप मिल सकती है। अगर कोई गेम्स में अच्छा है तो हम उसे बोल सकते हैं कि अगर तुम नेशनल लेवल पर खेल जाते हो तो आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है और इतने आपको एक्स्ट्रा मार्क्स भी मिल सकते हैं।
दूसरे छात्रों को प्रोत्साहित करेंगे वे अपनी पुरानी पुस्तकें ऐसे छात्रों के लिए सुरक्षित रखें, ये भी ठीक है। Encourage other student to keep their old books safe for such student. तो हमारा ए सही है, सी सही है और डी सही है। A C D, A C D है ऑप्शन नंबर सेकंड में। यहाँ पर जगह नहीं बची थी इसलिए मैंने ऑप्शंस को इस तरह से अरेंज करें, तो only A C and D इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 86, प्रारंभिक शिक्षा की सीमा व दोष का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? The limitation and demerits of elementary education are related to. देखिए सीमा व दोष बताना है कि प्राइमरी एजुकेशन की क्या डिमेरिट्स रही और क्या इसके लिमिटेशंस रही। निम्न पंजीयन एवं नामांकन, ये इसकी लिमिटेशन एक तरह से थी कि बच्चों का एनरोलमेंट कम था, रजिस्ट्रेशन नहीं था स्कूलों में। बीच में विद्यालय छोड़ने वाले बहुत से बच्चे ऐसे थे कि जो अपने स्कूल को बीच में ही छोड़ देते थे, ड्रॉप आउट्स कर देते थे। आधुनिक शिक्षण विधि का प्रयोग करना, ये तो मेरिट था इसका, ये लिमिटेशन नहीं था, तो इसे तो हम इसमें इंक्लूड नहीं रखेंगे। बालिका ड्रॉप आउट की अधिकता, ये भी ठीक है। Excess of girls child drop out, लड़कियां बहुत ज़्यादा स्कूल को ड्रॉप आउट कर रही थी, तो ये तीनों सही है, A B and D, A B and D है ऑप्शन नंबर सेकंड में, तो राइट आंसर हमारा ऑप्शन नंबर सेकंड हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 87, प्रारंभिक शिक्षा प्रणाली के प्रमुख मुद्दे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? Which one of the following is true in the main issue of elementary education system? सतत एवं व्यापक परीक्षा प्रणाली, continuous and comprehensive examination system, बिल्कुल ये, ये रहेगा हमारा शिक्षा प्रणाली के प्रमुख मुद्दों में। शैक्षिक असमानता के प्रति संवेदनशीलता, सेंसिटिविटी टू एजुकेशन इनइक्वालिटी, बिल्कुल ठीक है। सेंसिटिविटी मतलब कि हमें वहां पर थोड़ा सा सेंसिटिविटी बरतना है, थोड़ा संवेदनशील रहना है कि यार एजुकेशन में इनइक्वालिटी कैसे है, जेंडर को लेकर या कम्युनिटी को लेकर, ठीक है, सबको समान शिक्षा क्यों नहीं मिल पा रही है। शिक्षा में सूचना संचार प्रौद्योगिकी को बढ़ावा, ये भी ठीक है। Promotion of information communication technology in teaching, ये भी सही है। तो right answer option number D हो जाएगा, उपयुक्त सभी, all of the above. Question number 88 है, शिक्षा अवस्था और संबंध कक्षा रचना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त युग्म है? Which of the following is suitable pair in relation to education stage and related classroom composition? पूर्व प्राथमिक अवस्था, तो जो नर्सरी क्लास होती है उसे पूर्व प्राथमिक बोलते हैं, प्री प्राइमरी बोलेंगे इसे, जिसमें हमारे नर्सरी, एलकेजी एंड यूकेजी तीनों ही आ जाते हैं। फिर आता है हमारा निम्न प्राथमिक अवस्था। अगर हम
कर दे दो। हाँ।
जब मैं रिकॉर्ड करा करूँ ना तब गेट में खटखटाए करो, ठीक है।
चलिए थोड़ा सा डिस्टर्बेंस हो गया था, कोई आया था गेट पर। लोअर प्राइमरी स्टेज की बात करें तो जो क्लास वन टू फाइव होता है वो लोअर प्राइमरी होता है, अपर प्राइमरी सिक्स टू एट होता है, एंड इनिशियल स्टेज इसे हम बोलते हैं, इनिशियल नहीं बोलेंगे, इसे हम बोलेंगे प्राइमरी। प्राइमरी स्टेज के अंदर आपका वन टू एट तक की एजुकेशन आ जाती है, प्रारंभिक शिक्षा जिसे हम बोलते हैं। तो पहले का पहला, दूसरे का दूसरा, तीसरे का तीसरा, चौथे का चौथा, option number third right answer हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटी नाइन, पूर्व प्राथमिक स्कूली अवस्था के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग परिगणित किया जाता है? Which of the following classes is counted under the pre primary school stage? Pre primary के अंदर नर्सरी क्लासेस आती हैं, यू एल के जी आती है एंड यू के जी आती है। तो नर्सरी, एल के जी एंड यू के जी तीनों के तीनों ही प्राइम, प्री प्राइमरी के अंदर आ जाती है। तो right answer option number D रहेगा, all of the above. Next है क्वेश्चन नंबर नाइनटी, प्राथमिक शिक्षा में सामान्यतः किस आयु वर्ग के बच्चे अध्ययन करते हैं? In which age group children usually study in primary education? तो प्राइमरी एजुकेशन में मेन आते हैं बच्चे छः से चौदह साल के, ठीक है। तो तीन से छः तो बहुत छोटे हो जाएंगे, ये तो आपके प्री प्राइमरी में चले जाएंगे। छः से ग्यारह को हम इसमें रख सकते हैं। ग्यारह से चौदह की तरफ जाओगे तो आपके छः से लेके ग्यारह साल तक के बहुत सारे बच्चे छूट जाएंगे। और फाइव टू टेन में तो आपका और पहले से शुरू हो रहा है और पहले छूट रहा है, तो ये भी नहीं रहेगा। तो ऐसे क्वेश्चंस को थोड़ा हमें हमारे सेंस को यूज़ करके, हमारे दिमाग को यूज़ करके करना होता है। अब जरूर नहीं, आप ये नहीं कह सकते कि सिक्स टू फोर्टीन तो दिया नहीं तो क्वेश्चन गलत है। क्वेश्चन गलत नहीं है, थोड़ा सा माइंड यूज़ करो और आंसर टिक करो, तो option number B correct answer हो जाएगा। तो ये थे हमारे आज के थर्टी क्वेश्चन। क्वेश्चन कैसे लगे आप वीडियो को मैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। क्लास कैसी लगती है कमेंट करके बताया करो। और वीडियो को प्लीज़ लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, telegram channel ज्वाइन कर लेना, Instagram हैंडल पर आप मुझे फॉलो कर सकते हो, एक तरह से सोशल मीडिया हैंडल है जहाँ पर कुछ कुछ चीज़ें आपको मिलती रहेंगी। और भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।